Hello friends, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gayatri official में। आपका ssc constable gd medical start हो गए हैं और मेडिकल के रिजल्ट्स भी मिलने शुरू हो गए। 12 को जिनका मेडिकल स्टार्ट हुआ था उनके 13 को रिजल्ट्स मिल गए, 13 वालों के आज रिजल्ट 14 को मिल गए, 14 वालों के आज मिल रहे हैं। कुछ सेंटर्स पे हुआ कि सेम डे भी हुआ, लेकिन फर्स्ट डे जनरली नहीं हो पाता है, क्योंकि फर्स्ट डे थोड़ा सा एडम अरेंजमेंट है, उसमें समय लगता है। अब एक डाउट तो अभी क्लियर हो गया आप लोगों का कि री मेडिकल में कितना समय मिल रहा है। तो री मेडिकल में ए कैटेगरी के जो पॉइंट्स हैं उसमें कुछ सेंटर्स पे फायदा कैंडिडेट्स को हो गया कि उनको दूसरे सेंटर पे रिपोर्ट करना है, इसलिए उनको ए और बी कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट्स हैं, यानी कि आंख का जिनका पॉइंट है उनको थोड़ा समय मिल जाएगा, या आंख के साथ में दूसरा पॉइंट है वो भी कितना मैक्सिमम 5 दिन से ज्यादा का नहीं मिल रहा। तो नागपुर से बेंगलुरु 3 दिन में आपको रिपोर्ट करना है कि चौथे दिन रिपोर्ट करना है, 3 दिन का आपको एक तरह से जर्नी पीरियड दिया है। अब इस दौरान टैटू भी रिमूव करवाना मुश्किल है। हमें भी काफी कैंडिडेट्स ने अप्रोच किया कि आपके यहाँ पे टैटू रिमूव होता है, मुझे टैटू रिमूव करवाना है, लेकिन अब परेशानी ये है कि हमारे पास जो 3 दिन जो है सैटरडे तक पहले से ही हमारे पास अपॉइंटमेंट हो चुके थे। तो जब बार बार आपको देखिए पहले से ही कह रहे थे कि नॉर्मल पॉइंट्स जो है उनमें आप बच सकते हैं, हाँ बहुत हार्ड पॉइंट है कि जिसको ठीक नहीं किया जा सकता। अब एक आपको अनफिटनेस सर्टिफिकेट दिखा देते हैं, देखिए एक बहुत ही नॉर्मल सा पॉइंट जो है उसमें कैंडिडेट पॉइंट मिला और सिर्फ जानकारी के अभाव में ये पॉइंट मिल गया। क्या पॉइंट है देखिए, एसएसबी नरकटियागंज का ये कैंडिडेट है और इनके पॉइंट क्या है, तो ये दूसरा पॉइंट जो आप देख रहे हैं एनीमिया, हीमोग्लोबिन कितना है 11.7, कितना होना चाहिए 12 से 18 तक फिट हो जाएगा। वैसे तो 12 से 16 ही होता है, लेकिन 18 तक भी फिट हो जाएगा। 18 से ऊपर हो गया तो अनफिट है। इनका कितना है हीमोग्लोबिन 11.7। यदि चेक करवाया होता, एक बहन ने एक्चुअली 2 दिन पहले चेक करवाया और फिर इंजेक्शन लगवा के हीमोग्लोबिन बढ़ा लिया और मैसेज आया कि सर आपके बताया टेक्निक से मैं फिट हो गई। बहुत अच्छी बात है, देखिए हमारी टेक्निक से आप फिट हो जाती हैं तो बड़ा अच्छा हमें भी लगता है। या किसी को लव कट था, उसने कहा कि सर आपने जो कहानी बताई वैसा ही कहानी मैंने बताया और मुझे मेरी स्टोरी पे विश्वास कर लिया और मैं फिट हो गया। ये हमारे साथी जो हैं, अब इनको भी वेरी नेक्स्ट डे यानी कि 13 को मेडिकल था, 15 को, अब आज री मेडिकल हो रहा है, आज वही लैब में जांचें होंगी। क्या आप समझ सकते हैं कि एक दिन में हीमोग्लोबिन बढ़ सकता है? कोई चांस नहीं। बढ़ तो सकता है, उसके लिए कुछ मेडिसिन वगैरह, इंजेक्शन, लेकिन वो सब भी कोई डॉक्टर का एडवाइस लेकर करना है, ऐसे अपने से नहीं कर लेना।
दूसरा पॉइंट क्या है, तो दूसरा पॉइंट जो है वो है क्यूबिटस वारस। तो क्यूबिटस वारस क्या होता है उसकी हम बात करते हैं। क्यूबिटस वल्गस और क्यूबिटस वारस ये है आपके कोहनी के पॉइंट हैं कि ये आपका कोहनी है और एल्बो के जो, देखिए मेरा थोड़ा ड्राइंग इतना अच्छा नहीं है, यदि ये आपका बाहर की तरफ निकला हुआ है तो वो क्या है, वो है क्यूबिटस वल्गस, यानी कि 15 डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अब यहां पे साफ लिखा है कि नॉर्मल कितना होना चाहिए, नॉर्मल कहता है कि 10 से 15 डिग्री होना चाहिए। मेडिकल गाइडलाइन में लिखा है कि 20 डिग्री तक फिट किया जा सकता है कि यदि आपका एल्बो जॉइंट में किसी प्रकार का डिफॉर्मिटी नहीं है, स्टिफनेस नहीं है या आपका हाइपर एक्सटेंशन नहीं है। लेकिन क्या होता है कि जनरली देखिए 15, 16, 17, 18 तक के जो हैं, 19 तक के भी जनरली फिट हो जाते हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है मेडिकल अफसर पर। लेकिन नॉर्मल रेंज क्या है, 10 से 15 डिग्री। इनका एंगल कितना है, इनका एंगल कितना है वो आपको दिखाते हैं। इनके दोनों हाथों में एंगल जो है वो एक्चुअली अंदर की तरफ है एंगल, कि इसका ये जो क्यूबिटस वल्गस है इसका अपोजिट स्थिति ये कब होता है, ये जब चोट लगने की स्थिति में होता है या बाई बर्थ भी हो सकता है। अब इसको थोड़ा बहुत देखिए 1, 2, 5 डिग्री तक इसको काबू किया जा सकता है एक्सरसाइज करके। काफी कैंडिडेट्स जो है वो फिजियोथेरेपी एक्सरसाइज करके वो ठीक कर लेते हैं, लेकिन वो तब होता है जब आपको समय रहते इसका पता चल जाए। तो दोस्तों ऐसा आपके साथ प्रॉब्लम ना हो, आगे आने वाली भर्तियों के लिए आप तैयारी कर रहे हैं तो भी ऐसी प्रॉब्लम ना हो कि ये 2 पॉइंट की वजह से इनका मेहनत जो है वो अटक सकता है। क्योंकि ये पॉइंट ही ऐसे है कि अब ये एंगल यदि 10 डिग्री तक, हाँ 5 डिग्री का भी फिट हो जाता है, लेकिन री मेडिकल में अब ये 8 और 4 का क्या होगा, 10 डिग्री कैसे होगा, ये एक दिन में 10 डिग्री कैसे होगा। इसका एक्सरे होगा एल्बो का, एक्सरे होने के बाद में रेडियोलॉजिस्ट का रिपोर्ट साथ में लगेगा, स्पेशलिस्ट के लिए कहते हैं कि ये 10 डिग्री है तो फिट हो जाएंगे। लेकिन यहां पर जो एनीमिया जो है वो एक दिन में कैसे इंप्रूव होगा। तो ये सब नॉर्मल जांचें हम जब से आपके रिजल्ट्स आपके डिक्लेयर हुए, और रिजल्ट्स नहीं हम तो पहले से ही आपको बता रहे हैं, आगाह कर रहे हैं कि जिस तरीके से आप अपना पीटी पीएसटी करते हैं, आप रिटर्न एग्जाम के मॉक टेस्ट करते हैं, वैसे ही आपको मेडिकल का भी आपको मॉक टेस्ट आपको करना चाहिए। और मेडिकल का मॉक टेस्ट जो है वो आपको इन सब चीजों से आपको बचा लेता है।
तो बने रहिए दोस्तों चैनल के साथ, और यदि आप भी अपना कंप्लीट प्री मेडिकल चेकअप आप करवा के देखना चाहते हैं तो हमारे सेंटर उपलब्ध है। टैटू रिमूवल भी है, एक दिन में आप मॉर्निंग में आते हैं, इवनिंग में आपका टैटू क्लियर कर दिया जाएगा, उसके लिए आप संपर्क कर सकते हैं। और कोई ऐसा पॉइंट आपको डाउट लगता है तो उस डाउट के साथ ना जाएं, तो पहले कंसल्ट करें, किसी स्पेशलिस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें और उसको ट्रीटमेंट जहां तक संभव हो सके ट्रीटमेंट लेकर जाएं। जय हिंद।